हेलो फ्रेंड्स भारतिय क्रिकेट टीम ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ पुने में खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच के दूसरे दिन एक शर्मनाक रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया एक ऐसा रिकॉर्ड जो भारतिये टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में पहली बार हुआ है जी हाँ पर खबर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल डी क्रिकेट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्रिप्या इसे सब्सक्राइब करें भारत बनाव आस्ट्रेलिया टेस्ट मैच सिरीज के पहले टेस्ट के दूसरे दिन आस्ट्रेलियाई गेंदबाज ओकीफ की बहतरीन गेंदबाजी की बदौलत टीम इंडिया की पहली पारी सिर्फ 105 रण पर सिमट गई भारत ने अपने आखरी साथ दिकेट सिर्फ 11 रण के अंदर ही गवा दिये जी हाँ 1932 से टेस्ट क्रिकेट खेल रही टीम इंडिया का अब तक का यह सबसे खराब परदर्शन है आकड़े बताते हैं इससे पहले भारत का सबसे खराब परदर्शन न्यूजिलेंड के खिलाफ फरवरी में 1990 में क्राइस्ट चर्ज टेस्ट में रहा था जब 18 रण पर इतने विकेट उसने खो दिये थे उस्टेस्ट में भारती टीम अपनी पहली पारी में 164 रण पर सिमट गए थी 146 से 164 रणों के बीच भारत ने 7 विकेट खो दिये थे परंतु आज के मेच में 85 साल की इतिहास में यह पहला मौका है जब टीम इंडिया की पारी इतनी बुरी तरह से लड़ ख़डाई है और 7 विकेट मेहच की 11 रणों के अंदर गवा दिये है फिलहाल आस्ट्रेलिया टीम अपनी दूसरी इनिंग में 143 रणों के साथ आया है तो किर्पिया डी क्रिकेट को सब्सक्राइब करें धन्यबाद